Hello, this is Disha Namdev, welcome to Initiation Classes. आज यहाँ इस वीडियो में हम Aadhar card biomatric Unlock कैसे करें उसके बारे में बात करेंगे। मैंने आपको MPTET यानी कि वर्ग-3 के Admit card से रिलेटेड एक वीडियो प्रोवाइड किया था, जिसमें कि मैंने आपको एग्जाम सेंटर पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना है, किन बातों का ध्यान रखना है वो बताया था। यदि आपने अब तक इस वीडियो को नहीं देखा है और आप परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देख लें। डिस्क्रिप्शन में आपको इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। Admit card के इंस्ट्रक्शन में जो पॉइंट था कि आपका जो आधार कार्ड है उस वो बायोमेट्रिक लॉक नहीं होना चाहिए। तो क्या होता है बायोमेट्रिक लॉक, पहले आप लोग ये जान लें। फ्रॉड से बचने के लिए या फिर कोई और आपके आधार कार्ड का मिसयूज़ ना करे, इसके लिए काफ़ी लोग क्या करते हैं, अपने आधार कार्ड पर बायोमेट्रिक लॉक लगवा देते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। आप डायरेक्टली गूगल पर सर्च करेंगे UIDAI, तो इस तरह से आपको एक पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको पहले वाले ऑप्शन को ही टिक मार्क करना है, जिसमें आधार सर्विस इस तरह से ओपन होगी। ओके, इसमें आप नीचे तरफ जब जाएंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा बायोमेट्रिक लॉक और अनलॉक का। तो यदि आपको बायोमेट्रिक आपने कभी लॉक करवाया था तो आप उसको अनलॉक करवा दें ताकि एग्जाम में आपको एंट्री मिल सके, किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। ओके, ये जो बायोमेट्रिक लॉक है आप इसे खुद ही डिसेबल भी कर सकते हैं। ओके, और या फिर चाहें तो किसी भी ऑनलाइन शॉप पर जाकर इसे सक्सेसफुली डिसेबल्ड करा सकते हैं। यदि इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कोई डाउट रहा हो तो कमेंट करें और ऐसे ही अपडेट बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दें। Thank you.